Welcome student, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Ooplar guru पे। बात कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट्स की जो कि पीजी में एडमिशन लेने वाले थे। दोस्तों, आप 2nd merit list का बहुत स्टूडेंट्स वेट कर रहे थे क्योंकि आज मंडे को फैसला आना था कुलपति के द्वारा। अब यहाँ पे Patliputra UNIVERSITY के कुलपति का आज मीटिंग के बाद फैसला आना था। क्या है आज की नई अपडेट, पूरी की पूरी बात करने वाले हैं और सभी क्वेश्चंस के आंसर्स देने वाले हैं जो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछते हैं। इसलिए वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है आपके लिए जो जो पीजी में एडमिशन्स लेने वाले थे। 2nd merit list के बारे में बात करने वाले हैं, अगर क्या थर्ड merit list आएगा उसके बारे में बात करने वाले हैं, स्पॉट एडमिशन के बारे में बात करने वाले हैं। तो कुल मिला के वीडियो को स्टूडेंट्स कंप्लीट देखिए, लेकिन वीडियो आगे बढ़ाएं उससे पहले आपको बता दें कि हमारे इस चैनल पर Patliputra UNIVERSITY से रिलेटेड सभी के सभी अपडेट सबसे पहले दिए जाते हैं। नहीं जुड़े हुए हैं अभी तक तो जुड़ जाइए, नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है उसको दबा दें और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। आगे आपको सबसे पहले एक जो एक तरह के स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि क्या सर ये जो पोस्टपोन हुआ है ये सच में हुआ है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को अभी भी लगता है कि ये जो 2nd merit list का जो एडमिशन है वो पोस्टपोन नहीं हुआ है। वो अभी भी पूछ रहे हैं कि सर हमारा जो है ये एडमिशन नहीं हो पा रहा है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो पा रहा है। तो स्टूडेंट्स, उन सभी स्टूडेंट्स को आपको बता देने वाले हैं कि शायद आप लोगों ने अभी तक वो जो पोस्टपोन वाला नोटिस था जो कि 2nd merit list में के एडमिशन्स पर रोक लग गई है वो आप लोगों ने नहीं देखा। तो आप लोगों को बता दें कि 2nd merit list का जो एडमिशन है वो अभी नहीं हो रहा है और कब होगा वो पूरी की पूरी बात आज आपको दिखाने वाले हैं। आप लोगों ने अगर ये नोटिस देखा होगा तो इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि ppu में नामांकन समिति की बैठक आज होगी और आज जो कि बैठक होने वाली थी जिसमें कि कुलपति भी बैठक में शामिल होने वाले थे। तो स्टूडेंट्स आपको बता दें कि उस बैठक में वो बैठक हो नहीं पाई थी, वो बैठक को कंडक्ट फिर शनिवार को किया गया था। और शनिवार को बैठक होने के बाद आप लोग को बता दें कि यहाँ पे अभी तक कोई नोटिस आया तो नहीं है, लेकिन उससे एक चीज़ आप लोग को बता दें कि क्या-क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें निकली हैं कि अभी तक जो फर्स्ट merit list के हिसाब से एडमिशन्स हुए हैं वो सारा में 8,400 सीटें खाली थी, जिसमें कि अभी तक 4,500 सीटें ही यहाँ पे एडमिशन के लिए एक्वायर की गई हैं। बाकी जो आधी सीटें हैं वो अभी भी खाली हैं, क्योंकि जो स्टूडेंट्स और एक तरह के और स्टूडेंट्स हैं उनको बता दें कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कन्फ्यूजन में है कि उनमें उनका 2nd merit list में नाम आ चुका है लेकिन एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं। तो वो भी स्टूडेंट्स सोच रहे हैं कि क्या हमारा एडमिशन हो भी पाएगा, क्योंकि 2nd merit list postpone कर दिया गया लेकिन 2nd merit list में नाम आ गया था। तो आपको इसी बात पर एक और आप लोग को नोटिस यहाँ पे दिखाने वाले हैं। स्टूडेंट्स आप लोग ये देख सकते हैं यहाँ पे जो 2nd merit list में जिन स्टूडेंट्स का नाम आ गया था और जिनका नाम नहीं आया था, दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस है ये वाला। तो ppu में स्थगित पीजी नामांकन प्रक्रिया शुरू होगी।
यहाँ पे देख सकते हैं पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय में स्नातकोत्तर यानी कि PG, MA, MSc, MCom की स्थगित नाम नामांकन की प्रक्रिया को एक बार फिर से शुरू किया जाएगा। दूसरी मेधा सूची में नामांकन के लिए सोमवार को तिथि जारी कर दी जाएगी। हालांकि आज सोमवार है और अभी तक ऑफिशियल वेबसाइट पे तिथि जारी नहीं कर दी गई, जारी नहीं की गई है। किसी भी क्षण जारी हो सकता है। अगर जैसे ही होगा आप लोग को डायरेक्ट अपडेट कर दिया जाएगा चैनल के माध्यम से। उसकी यहाँ पे कोई भी इशू नहीं है, क्योंकि लगातार हम लोग नज़र बनाए हुए हैं यहाँ पे कि जैसे कोई भी वो यहाँ पे कुलपति के द्वारा कोई भी अपडेट जारी किया जाता है, सारा कुछ आपको सबसे पहले बताया जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखने वाली बात एक बहुत ही महत्वपूर्ण ये है कि यहाँ पे उम्मीद है कि बुधवार या गुरुवार से नामांकन शुरू हो जाएगा आप लोग का। यहाँ पे बुधवार या गुरुवार, आज आप लोग का मंडे ख़त्म है और आप लोग का बुधवार या फिर गुरुवार से आप लोग का यहाँ पे दोबारा से नामांकन जो है वो उसको शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे अब बात करें सेकंड merit list वाले जिन्होंने आधा नामांकन कंप्लीट करा लिया या फिर जिनका नाम आ गया था, उन लोग के साथ क्या होगा। तो यहाँ पे देखने वाली बात ध्यान से इसको सुनिएगा कि कुलपति जो हैं उनके द्वारा बताया गया है कि दूसरी मेधा सूची में जिनका नाम आया है सभी का नामांकन लिया जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है ये, आप लोग ध्यान से सुनिए, दोबारा से बता रहे हैं कि यहाँ पे बताया कि दूसरी मेधा सूची में जिनका नाम आया है सभी का नामांकन लिया जाएगा। वहीं इसके बाद तीसरी मेधा सूची भी जारी की जाएगी और इसमें कोई फ्रेश रजिस्ट्रेशन हो, जिसमें कोई फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। जिन छात्रों ने पहले से आवेदन किया है सिर्फ उनका ही मेधा सूची में नाम आएगा। इसके बाद ही अगर सीटें बचती हैं तो स्पॉट राउंड होगा। स्टूडेंट्स, अगर आपका सेकंड merit list में नाम नहीं आया है, इस बात को आप लोग ध्यान से सुनिए, सेकंड merit list में जिनका नाम आ चुका है उनका एडमिशन तो होगा ही, लेकिन नहीं आया है तो उनका उनके लिए थर्ड merit list दोबारा से निकाली जाएगी। और लास्ट में अगर कोई स्टूडेंट्स बचता है जिनका फिर भी नाम नहीं आता है और या फिर अलग से दोबारा से स्टार्टिंग से रजिस्ट्रेशन को फ्रेश अप्लाई करना है, तो उसके लिए अगर सीटें बचती हैं तो स्पॉट राउंड भी ओपन किया जाएगा, क्योंकि पाटलिपुत्र खुद भी यहाँ पे खाली सीटें कॉलेज में क्यों रखेगा। तो इसलिए आपको बता दें कि थोड़ा सा आप लोग को इंतज़ार करने की ज़रूरत है। एक से दो दिन में आप लोग का जो पोर्टल है वो वापस से खुलने जा रहा है। आप लोग जाके यहाँ पे ऑनलाइन एडमिशन कराइएगा। उसके बाद आप लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो सारा का सारा प्रोसेस है वो दोबारा से यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है। सभी के सभी अपडेट्स पे स्टूडेंट्स आप लोग को बता दें नज़र बनी हुई है। जैसे ही कभी भी कोई भी अपडेट पाटलिपुत्र से आता है तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से पता चल जाएगा। और ऐसे में आप लोग को ये भी पता होना चाहिए कि आपके आपके कॉलेज में आपके सब्जेक्ट में क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आप हमारे Telegram और WhatsApp ग्रुप से जल्दी से जल्दी जुड़ जाए। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि आप लोग को, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर कॉलेज नहीं जाते हैं तो ऐसे में उनको पता होना चाहिए कि उनके कॉलेज में उनके सब्जेक्ट में चल क्या रहा है। तो ऐसे में आप लोग के लिए फैसिलिटीज़ अवेलेबल कराई हुई हैं हमारे Telegram और WhatsApp ग्रुप के माध्यम से। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे पता चलता रहेगा कि आपके सब्जेक्ट में क्या चल रहा है और या फिर आपके यहाँ पे डिपार्टमेंट में आपका जो भी फिजिक्स का है या फिर M A M S C M com है, जो भी आपका डिपार्टमेंट है उसमें आपके क्लासमेट्स क्या डिस्कस कर रहे हैं, किस बारे में डिस्कस कर रहे हैं, तो आप लोग को वहाँ से चीज़ें पता चलती रहेंगी ताकि आप भी अपडेटेड रहें अपने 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 कॉलेजेस से।
तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें उस अपडेट उस पर भी आती हैं और जैसे कोई भी अपडेट आता है उसके लिए वीडियोस भी आ जाएंगी। तो आपके पास अगर कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछ सकते हैं। आप लोग अगर वीडियो लाइव देख रहे हैं तो लाइव चैट में पूछ सकते हैं, वीडियो लाइव नहीं देख रहे हैं तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और ज्वाइन कर लीजिए दोनों Telegram और WhatsApp, लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिलेगा। और वीडियो को शेयर कर दें, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसी कोई भी अपडेट Patliputra द्वारा जारी किया जाता है उसके साथ। लेकिन अपडेट्स मिलते रहने के लिए चैनल से जुड़ जाएं, नीचे सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब कर ले चैनल को ताकि कोई अपडेट मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसी कोई भी अपडेट जारी किया जाता है Patliputra UNIVERSITY के द्वारा उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।